किसी महिला को देख के आप ये कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब इसकी डिलीवरी बिल्कुल अब तब में होने वाली है? अब तब का मतलब होता है कि नियर फ्यूचर में 12 से 24 घंटे के अंदर महिला की डिलीवरी हो जाएगी। ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आपकी मेंटली प्रिपरेशन अगर आपने डिलीवरी के लिए नहीं किया तो इस वीडियो को देखने के बाद मेंटल प्रिपरेशन भी हो जाएगी और आप कुछ ज़रूरी तैयारियाँ भी कर लेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। ये जो अब तब में डिलीवरी वाली जो चीज़ें होती हैं तो मैं, हमारे मन में एक सवाल घूमने लगता है कि अब तब में डिलीवरी हो जाएगी, कभी भी हो जाएगी, कैसे करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे, सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन डिलीवरी एकदम से आपका सडन नहीं होता है, उसके साथ ही साथ आपको कुछ ऐसे लक्षण दिखाई देंगे आपके शरीर में, क्योंकि देखिए pregnancy एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, एकदम से ट्रांजिशन होता है एक औरत के शरीर से एकदम माँ के शरीर में प्रवेश करना। तो आपके शरीर में कुछ भी ऐसी चीज़ होंगी तो सिम्टम ज़रूर शो होंगे। आपको ऐसे तीन लक्षण मैं आपको बताऊंगी जिससे कि आपको समझना चाहिए कि अब तब में डिलीवरी हो जाएगी। सबसे पहली चीज़, आपके प्राइवेट पार्ट से कुछ ऐसे चिपचिपे से पदार्थ जाएंगे जो कि बिल्कुल लसलसे होंगे, चिपचिपे होंगे, कुछ ब्लड के टिंचेज भी हो सकते हैं, कुछ वाइट डिस्चार्ज, जिस तरह से बलगम होता है उस तरह के वाइट डिस्चार्ज, येलो डिस्चार्ज अगर ये रिलीज़ होता है तो इसे हम लोग कहते हैं म्यूकस प्लग। और ये म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने के बाद से ऐसा माना जाता है कि बच्चेदानी अपना शेप बड़ा करने लगती है और बच्चेदानी का जब शेप बड़ा होने लगता है, उसकी जो ओपनिंग है, माउथ है, वो बड़ी होने लगती है, तो आपके बच्चे का वहाँ पर आउट होना शुरू होता है। यानी कि सर्विक्स का जब मुंह 10 सेंटीमीटर तक खुल जाता है तब तक आपकी डिलीवरी होती है, 10 सेंटीमीटर के बाद ही आपकी डिलीवरी शुरू होती है। तो आपके म्यूकस प्लग का जब भी डिस्चार्ज होगा उसके बाद से ही आपकी सर्विक्स की ओपनिंग शुरू होती है। तो म्यूकस प्लग का डिस्चार्ज होना बहुत बड़ा एक लक्षण होता है जो कि जनरली 99% केसेस में महिलाएं फेस करती हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि म्यूकस प्लग का अगर डिस्चार्ज हुआ तो फॉर श्योर आपकी एमिनोटिक थैली भी फट जाएगी। एमिनोटिक थैली अगर फट गई, वहाँ से पानी का रिसाव शुरू हो गया, इसका मतलब कि बच्चा पूरी तरह से अब 12 घंटे के अंदर उसकी डिलीवरी हो जाएगी, क्योंकि बच्चा आपके जो एमिनोटिक फ्लूइड होती है आपकी उसी के अंदर रहता है। अगर एमिनोटिक फ्लूइड फट गया, थैली फट गई, तो बच्चा अब इस दुनिया में आने के लिए वो रेडी होता है। तो ये दूसरा बहुत बड़ा सिम्टम है। तीसरा बहुत बड़ा सिम्टम हो कि इसके साथ ही साथ आपको कमर में काफ़ी तेज़ दर्द होगा, रह रह के आपको कॉन्ट्रैक्शंस हो जाएंगे। कॉन्ट्रैक्शंस ये होता है कि संकुचन आप समझ सकते हैं, जैसे कि आपको लगेगा कि एकदम पीक में एक दर्द आ रहा है, फिर ड्रॉप हो जा रहा है।
फिर एकदम दर्द आ रहा है तेज़ी से, फिर ड्रॉप हो जा रहा है। इस तरह का अगर दर्द आपको पल्सेस में दिखाई देता है, बिल्कुल अब तब में डिलीवरी है। अगर आपकी बहू के साथ या बेटी के साथ या खुद आपके साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं, एकदम मेक श्योर कर लीजिए कि आपने सारी तैयारियां कर ली हैं। डिलीवरी बैग को भी लेके मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, जो कि एंड स्क्रीन पे मैं डाल दूंगी कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको हॉस्पिटल ले जानी ज़रूरी है। वो ज़रूर अपने बैग तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि 12 से 24 घंटे के अंदर आपकी डिलीवरी हो ही जाएगी। आपकी डिलीवरी सेफली हो जाए, हेल्दी बच्चा आपके साथ आ जाए, इसी दुआ के साथ मैं ये वीडियो एंड करती हूँ। Thank you so much for watching Twins My World Care.